समाजवादी पार्टी समाप्तवादी पार्टी बन रही है सफा हो रही है पूरे प्रदेश से 2024 के चुनाओं के बाद स्री अखले से आदो जी और स्री राहूल गांदी जी एक किटली जाएंगे एक लंदन जाएंगे आप विश्वास रखना भाजपास सबका साथ सबका विकास करती है इसलिए मैं पूरे दावे से कहता हूँ सव प्रतिसत ओट में से असी प्रतिसत ओट हमारा है बीस प्रतिसत में बटवारा है बटवारे में भी हमारा है मैं स्री हरीज दिवेदी जी की दिल से इसलिए प्रसंसा करता हूँ कि इनके जैसा अपने लोकसवाचेत का विकास करने वाला सांसद बड़े भाग के से मिलता है बारती जंता पार्टी बहुमत प्राफ्ट कर चुकी है अब प्रचन बहुमत की और बढ़ रही है 2014 से जितने नारे उसने उन्हों दिये उस सब खोकले निकले हैं फरजी निकले हैं गुमरा करने वाले निकले हैं 2014 में आप विश्वास रखिए स्री राहूल गांधी जी राय वरेली से भी हार रहे हैं मेठीज डरके भागे यह दुस्प्रचार है अफवा है मेरे प्रधानमंति इसी नरेंद्र मोदी जी जब संसद वहोन में प्रवेश किये किसी जैसे भागवान के मंदिर में कोई प्रवेश करता है तो पहले माथा टेकता है उन्होंने संसद वहोन को लोगतंत्र का मंदिर मान करके पहले सीज जुकाया अपना देहरी पर सर रखा तम अंदर प्रवेश किये उन्हों लोगतंत्र का मंदिर माना सम्विधान को अपना सबसे बड़ा धर्म ग्रंत माना मोदी जी जैसा लोकतंत्र का पुजारी सम्विधान का पुजारी ये बड़े भाग से देश को मिला है या दुस्परचार करके अपनी जमानत भी नहीं बचा पाएंगे गरीब आदमी जानता है कि गरीब को लूटा किसने है गरीब की सेवा किसने की है दो तारीक को अर्विंद केजरीवाल जी जेल जाने की तैयारी करें उनकी बातों को गंभेरता से मत लिजे वो बाहर आए उल जुलूल बख रहे हैं उनको मालूब है कि इतना सराब पिये हैं गोटाले की वो सराब उनको परिसान करें सपा कांग्रेस वालों को भाजबाक चिंता कब से होने लगी आधनी योगी आधितना जी के नेत्रत में गुंडे बिल में घुज गये हैं कानून विवस्ता चुस्त दुरूस्त है पूरा प्रदेश आज देश में जिस प्रकार से अपनी पहचान बनाया है वहां योगी आध सपा का जंडा उस गाड़ी में बैठा गुंडा सपा का नारा खाली प्लाट हमारा ये समाजबादी पाटी आपराधियों माफियाओं को पैदा करने की फैक्री और कांग्रेस भ्रष्टाचारियों को पैदा करने की फैक्री पाकिस्तान राहुल गांधी जी का प्रसंसक है और मोदी जी का विरोधी है और यह जिहाद के नाम पर पाकिस्तान के नाम पर OBC का अरच्छन छीन करके केवल ओड वैंक तयार करने का जो पाप कर रहे हैं जो काम कर रहे हैं यही OBC इनको सद्दा में बैठाया था यही दलित यही अधिवासी इनको सरकार में आने का मौक़ा दिया था यही इनको सदा के लिए विदा कर देगा गरती हुई पार्ठी जो जिनका गिराब गिरते हुए चला जा रहा है घर्थ में गिरेगा जाखें अब नीछे जा रही है कितनी नीछे पहुँचेगी इसका कोई हिसाब ते नहीं है और जैसे चरण आगे पढ़ रहे हैं जनता का गुस्टा भी इनके खिलाब बढ़ता चला जा रहा है और देख लेना आप जब साथ में चड़ में चुनाव आएगा जनता का गुस्ता इनके खिलाब साथ में आस्वान पर होगा इन्होंने किसान को धोका दिया नौज़मानों को नौकी रोजगार चीन लिए महंगा ही बढ़ा दी पेपर लीग करा दिये छूटे इन्वेस्टमेंट मीटें दिखाई दिफेंस एक्सपो जूटा ही दिखाया और केबस सपने दिखाए और इनका हर जूटा निकला देगे न केबल एरच बलकि बंदेल खंड के किसान को ना पानी का इंतजाम ना उनकी फसल की खरीद का इंतजाम विजली महंगी डीजल महंगा यहां के किसानों को तरस कर दिया है दुखी कर दिया है और राशन के नाम पर धोका इसलिए बंदेल खंड के लोग इनके खिलाब बद्दान करने जा रहे हैं बंदेल खंड के लोग यह पैचानते हैं कि उनका राजनेतिक दुश्मन कौन है इस चुनाव में बंदेल खंड के लोग भारते जिंता पार्टी का एंकार को खंड खंड करके विदा कर देंगे देगे आपको पता होगा के गुंडे माफिया अपरादी कौन है और वो वो लोग है जो नौजमानों के पेपर लीग करा रहे हैं वो गुंडे माफिया परादी हैं जो नौजमानों के पेपर लीग करा करके पेपर लीग करने वालों को बचा रहे हैं वो सबसे बड़े गुंडे सबसे बड़े माफिया सबसे बड़े लुटे रहे हैं समाजबादियों का इंडिया गडवन का विजन क्लियर है और विजन क्लियर है उसी का पड़ाम है क्या जनता का समर्थन इंडिया करबंदन समाजवादी पार्टी के साथ है जो लोग मनमर जी हैं जो अपनी बात मन की बात कह रहे हैं उसको इस बार जनता जो भारती जनता पार्टी गेंग है उसको 140 करोड की जनता 140 सीटों पर रोग देगी और अब मन की बात कोई नहीं सुनना चाहता सब समिधान की बात सुनना चाहते हैं